हमारे गौब न चूड़ा का एकदम देशी नास्ता बनता है जो खानी में बेहदी टेस्टी लगता है और ये ठंडी के मौसम में ही बनता है चूड़ा जो नए वाले धाने होता है उससे चूड़ा बनता है बहुत अच्छे स्वाधिश्ट बनते हैं तो हलो फ्रेंड्स मैं ह रूपा और रूपा की रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो आज का नास्ता आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक सेयर करें चैनल को सिस्क्राइब करें तो सबसे पहले एक कडाही ले लिजे और उसमें तेल घी बटर आप चो भी खाना पसंद करत मिर्ची और एक बारी कटा हुआ प्याच इसे अच्छे से भून लेंगे मेडियम फ्लेम पे हैं रेसिपी बनाएंगे 10-15 मीठी निम यानि कड़ी के पत्ते डालकर अच्छे से ये इसे भून लिजे इसे पूरा नहीं फ्राइब करना थोड़ा सा इसे कच्छा मन खतम करना इसे स्वध है जो उभर के आता है और यह और यहान बहुत ज्यादा यह बनता है हमारे यह बहुत ही ज़्यादे इसे वहीं खानाई में बहुत ही टेस्टी लगती है इस नास्ते में बहूत अच्छा कांबिनेशन होता है थोड़ा सा हल्दी पोड़ा लिज्जे और स्वाधनुसार नमक आधा नेमो को निचर लिए चाक इसमें खटास हो और खाने में बहुत ज्यादा ये टेस्टी लगे और बहुत ज्यादा ये हेल्दी भी रेसिपी है और इस अच्छे जिबून लिज्जे इतना अच्छा इसे में भूनेंगे थोड़ा सा इसमें क्रिस्पिस रह जाती है जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है बस इसी तरह से भूना है अगर आपको गाजर पसंद हो तो भी डाल सकते हो गाजर मुली आलू भी काटकर अब ये हमने लिया ढहाई सब्राम चू भूनन और ही हमारा माटरी जो चूड़ा है न वो भून के तेयार हो गया है बहूस से बहुत ही ही हेल्दी है इस आप गर्म घंद खा सकते हैं बच्छों को टीपिन में दे सकते हैं किसी टाइम भी इसे खहा जा सकता है और यह मुंफली जिसे हमने तल की रखिती अ पहुत या चाहें तो इसमें नारियल, काजू, पीस्ता ये सब चीज़े भी आप डाल सकते हो ये एक हेल्दी नास्ता बनके तयार हुआ ये पोश्टिक्ता से विरपूर है कहें तो ये सेहत का खजानना आगर सुबह सुबह नास्ते में लिया जाए ये साम को लिया जाए तो और ये हमारे चूड़े का जो नास्ता है ना ये चार लोगों के लिए परियाप्त है इसे चार लोग में आप नास्ता को दे सकते हैं ये खाने में बेहरी टेस्टी, स्वादेस्ट है, हेल्दी है, कम तेल मसालों से ही बना हुआ है वारे लोगों को देन खाने के लिए गर्मा गर्मी से स्वार्व कीजिए थोड़ा सा नेम्बू और मेची साथ में रख लीजिए खाने का स्वाद होता है जो बढ़ा देता है और इसे आप जरूर बनाए नए चूड़े का रेसेपी आपने पोहे से तो बहुत वर बनाया ह होगा तो आप देशी चूड़े से बनाए खाने में बेहद यह टेस्टी लगते है स्वादिश्ट लगती है और रेसिपी अच्छा लगए तो फ्रेंड फैमिले में इसे जरूर से एर करें आप इसे न सट दीओ में जरूर बनाए यह देखिए बहुत ही खिरी खिली बनती है और खाने में बेहद यह स्वादिश्ट लगती है चट पटी एदम लगती है बच्चों को टीबीन में भी दे सकते हैं और चाय के साथ भी इसे आप ले सकते हैं तो यह ठंडी के मौसे में सबसे ज़्यादा खाने वाली रेसिपी है तो इसे अब जरूर बनाए और ट्रा टाइब करें बाए फ्रेंड्स